अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही झटपट इजी तरीके से सबकी फेवरेट पिज़्ज़ा। तो ये घर की पड़ी हुई चीज़ों से हम बना के तैयार करेंगे। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़े का बनेगा और बहुत ही जल्दी बनने वाला है और बिना ओवन का हम बनाएंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए हमने किस तरह से बनाया है पिज़्ज़ा। बहुत ही मज़ा आने वाला है। आप बार बार इस पिज़्ज़े को ट्राई करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 1 कप दूध लिया है और यहाँ पर हम डालेंगे 1.5 चम्मच चीनी और इसके बाद डालेंगे यहाँ पर हम नमक टेस्ट के मुताबिक। 2 चम्मच यहाँ पर डालेंगे हम ईस्ट और ईस्ट डाल के हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नहीं तो हमें इसको फुलाने के लिए रखना है, नहीं ये हमें डो को रेस्ट के लिए रखना है। हम तुरंत ही तुरंत बनाएंगे, फिर भी हमारी बहुत ही मज़ेदार पिज़्ज़ा बनेंगे। तो वीडियो के साथ पूरा ज़रूर बने रहिए और देखने वाले बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो यहाँ पर हम डालेंगे 2 कप भर के मैदा। 1 कप हमने दूध डाला है तो 2 कप भर के यहाँ पर मैदा डालेंगे। अच्छी तरह से पहले कलछू की मदद से इसे हम मिक्स कर लेंगे और देखेंगे ये पिज़्ज़ा अगर एक दफ़ा आप ट्राई करेंगे तो सच में इसी तरह से हमेशा पिज़्ज़ा बनाएंगे आप घर के सामान से। तो चलिए यहाँ पर हमारी मिक्स हो चुका है। अभी हम यहाँ पर डालेंगे 1 चाय के चम्मच तेल। कौन सा भी आप तेल डाल सकते हैं, चाहे तो आपके पास अगर घी है तो आप घी भी डाल दीजिएगा। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखेंगे ये जैसे जैसे हम मिक्स करेंगे ये बहुत ही चिपचिपापन हो जाएंगे और ये थोड़ा एक्टिव भी हो जाएगा। मिक्स करते हुए मिक्स करते जाएंगे तो देख सकते हैं आप इसी तरह से ये एक्टिव हो गया है। तो और ये चिपचिपापन भी हो चुका है, देख सकते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको इस बाउल से निकाल के हम इसको नीचे ले लेंगे। यानी कि आपके पास जो भी रोटी बनाने का पतला है कुछ भी है आप उसमें ले लीजिएगा। अभी हम इसे सूखा आटा लगा के और इसको आटे को खींच खींच के हमें तैयार करना है। आटे को खींचेंगे और इस तरह से हम मसलते जाएंगे। जितना ही आटे को हम खींचेंगे और इस तरह से मसलेंगे उतना ही हमारी जो आटा है एकदम पूरी तरह से मुलायम हो जाएंगे और ये जो डो है अच्छी तरह से एक्टिव हो जाएंगे। तो हमें इसे एक्टिव करने के लिए आधा घंटा 2 घंटा रखने की ज़रूरत नहीं है, ये हमारे इसी तरह से सॉफ्ट बन जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी आटा जो है बहुत ही चिकनाहट हो चुका है और बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है। तो अभी हम इसको इस तरह से गोल सा एक डो तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूदी और बहुत ही फिनिशिंग हमारी आटा मसल के तैयार हो चुका है, देख सकते हैं आप। तो इसी तरह से आपको कुछ देर के लिए कर लेना है। उसके बाद हम इसको 2 डिवाइड करेंगे, यानी कि इसको 2 लोया तैयार करेंगे। एक साइज का करना है आपको दोनों।
एक हम रोटी बनाएंगे और एक हम डिज़ाइन बनाने के लिए उसको साइड में रख देंगे। तो रोटी हमारी जो है पिज़्ज़ा, जो हम रोटी पिज़्ज़ा रोटी बनाएंगे उसको हमें बेल लेना है। आप चाहे तो हाथों की मदद से भी दबा के कर सकते हैं। तो ये हम बिना ओवन का बनाएंगे तो लेकिन ज़्यादा मोटा हम यहाँ पर नहीं रखेंगे, आधा इंच से कम इसको मोटा रखना है। इस तरह से आप देख सकते हैं। अभी हम इसको शेप दे देंगे। कोई भी आप प्लेट ले लीजिएगा और उसी की शेप से आप इसको जो प्लेट में आप बनाना चाहते हैं उसी प्लेट के शेप आप इसको दे दीजिएगा, ताकि ये जो है एकदम गोल सा बनेंगे, देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा हमारे पिज़्ज़ा। तो देख सकते हैं आप एकदम बिल्कुल मार्केट जैसे लगेंगे आपके पिज़्ज़ा। तो जिस साइज़ से हमने काटा है पिज़्ज़े को उसी साइज़ में उसी प्लेट में हम पिज़्ज़े को सेट कर देंगे। उसके बाद हम इस तरह से फोक की मदद से इसको फोक कर देंगे इस तरह से। तो यहाँ पर जो मैंने प्लेट लिया है वो छेद वाली प्लेट लिया है। आपके पास अगर नहीं है तो आप नॉर्मल प्लेट भी ले सकते हैं। तो अभी हम इसका स्टोफी तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने मटन कीमा लिया है, हल्दी नमक डाल के इसे बॉईल कर लिया है। एक बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे, एक बारीक कटी हुई टमाटर डालेंगे, बारीक कटी हुई 2-3 चाय के चम्मच यहाँ पर हरा धनिया डालेंगे, नमक डालेंगे टेस्ट के मुताबिक, सोया सॉस डालेंगे 1 चाय का चम्मच, मेयोनीज डालेंगे 2 चाय की चम्मच। अच्छा सा टेस्ट देने के लिए आधी चाय का चम्मच यहाँ पर हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, आधी चाय का चम्मच डालेंगे रेड चिली कुटी हुई, और यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा तेल या फिर घी डाल लीजिएगा। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर पिज़्ज़ा ले लेंगे और यहाँ पर हम डालेंगे टोमेटो केचप। आपके पास अगर पिज़्ज़ा सॉस है तो आप पिज़्ज़ा सॉस डालिएगा। 2 चाय की चम्मच डालेंगे और अच्छी तरह से पिज़्ज़े में हम अप्लाई कर देंगे। जो भी आपके पास अवेलेबल सॉस है आप डाल के बना सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार का बनेगा। उसके बाद यहाँ पर हमने जो स्टोफी तैयार की है उसको हम रख देंगे। आपको जो भी वेजिटेबल पसंद है आप वेजिटेबल से भी इस तरह से बना सकते हैं। अभी पूरे में हम इस तरह से अप्लाई कर देंगे पूरे पिज़्ज़ा में। अभी हमने जो डो आधा बचा के रखा है इसे हम इस तरह से ले लेंगे और इसे 2 डिवाइड करना है हमें। 2 डिवाइड करके इसका लंबा सा एक रोल बनाना है पतला करके। इस तरह से हमें 2 रोल तैयार करना है इसका। तो देखिए माशाल्लाह से एक रोल मैंने तैयार कर लिया है यहाँ पर। और इसी तरह से आपको 2 पतला सा रोल तैयार करना है, क्योंकि हमने यहाँ पर चूटी बनाना है। जिस तरह से चूटी बनाता है ना इसी तरह से हमें डिज़ाइन देना है। तो इसका ऊपर का जो मुंह है अभी पहले सबसे पहले हम इसे बंद कर देंगे। उसके बाद इसको इस तरह से घुमाते हुए इस तरह से हम इसका डिज़ाइन तैयार कर लेंगे। इस तरह से इसका चूटी बनाता है, इसी तरह से हमें इसे तैयार कर लेना है। तो उम्मीद है आप देख के समझ पा रहे होंगे किस तरह से मैं बना रही हूँ। तो इसी तरह से आपको तैयार करना है। बहुत ही खूबसूरत सा बन के तैयार होगा और बहुत ही हमारी जो पिज़्ज़ा है बहुत ही मज़ेदार के बनेंगे। और भी अगर मेरी रेसिपी देखनी हो, अच्छी अच्छी रेसिपी डाली हूँ मैंने, तो मेरे चैनल पे जाके आप देख सकते हैं। जो न्यू देख रहे हैं तो अगर जो न्यू देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह से और भी मैंने आप लोगों के लिए इजी इजी रेसिपी लाते रहूँगी। तो अभी हम यहाँ पर पिज़्ज़ा ले लेंगे और सारे पिज़्ज़े में इस तरह से गोल सा हमें अप्लाई कर देना है। अगर आपका छोटा पड़ जाए तो आपको थोड़ा सा इसको घीस लीजिएगा आगे की तरफ, तो ये थोड़ा लंबा हो जाएगा। इस तरह से आपको अप्लाई कर देना है। देखिए इस तरह से मैंने बैठा दिया है। अभी जो किनारा है इसका इसका किनारे हम इस तरह से इसी के ऊपर चिपका देंगे इस तरह से, ताकि ये अच्छे से और फिनिशिंग देखने लगे और खूबसूरत सा। अभी हम यहाँ पर डालेंगे चीज़। आप कौन सा भी चीज़ डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल पिज़्ज़ा चीज़ है उसे हम इस तरह से घिस के डाल देंगे। और जो भी आपके पास वेजिटेबल है आप वो वेजिटेबल इस पर डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्च लिया है काट के इस तरह से लंबे लंबे साइज़ में, और एक ले लिया है यहाँ पर ओनियन, उसे भी मैंने लंबे साइज़ में काटा है। तो अभी हम यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। आप चाहे तो हरी मिर्ची या हरी धनिया हर चीज़ यहाँ पर आप डाल सकते हैं। दोबारा से यहाँ पर मैंने चीज़ डाला है ऊपर से, और यहाँ पर डालेंगे फिर से हम तीखा के लिए यानी कि चटपटा होने के लिए यहाँ पर डालेंगे फिर से रेड चिली कुटी हुई। और यहाँ पर मैंने एक अंडा का जो पीला भाग होता है उसको मैंने लिया है और चारों तरफ से इस तरह से अप्लाई कर देंगे ताकि इसका जो कलर है बहुत ही मस्त कलर आएंगे और बहुत ही मज़े का बनेगा। तो यहाँ पर मैंने एक पतीला लिया है, उसमें हम एक इस तरह से पेपर रख देंगे और उसके बाद यहाँ पर बीच में हम एक स्टैंड रखेंगे। आप कौन सा भी पेपर रख दीजिएगा। और पतीला को हमें गर्म कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर पिज़्ज़ा डो रख देंगे। तो ये बिना ओवन का बहुत ही खूबसूरत सा बनेगा। इसके ऊपर से हम इसे कवर करेंगे ताकि इसका जो भाप है बाहर ना निकले। इस तरह से आपको कवर करना है। तो इसको 2 से 3 मिनट के लिए मैंने इसको हाई हीट पे मैंने कर लिया है, मीडियम करके या फिर हाई हीट करके मैंने इसे तैयार किया है। तो माशाल्लाह से हमारे पिज़्ज़ा देख सकते हैं आप, बहुत ही मज़े का और बहुत ही कलरफुल बन के तैयार हो चुका है और बहुत ही सॉफ्ट बना है, देख सकते हैं आप। ना ही तो हम पिज़्ज़ा डो को रेस्ट के लिए रखे थे, ना ही हम एक्टिवेट करने के लिए रखे थे ईस्ट को, फिर भी हमारी ये जो है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़े का बना है। तो क्यों नहीं बनता है, ट्राई करना ज़रूर बनता है, आपको ट्राई करना। एकदम आसान तरीके से बन के और झटपट बन के तैयार हुआ है। और इसका नीचे का देखिए, हमने जो छेद वाली प्लेट से बनाए हैं ना, बहुत ही कलरफुल आया है। तो अभी हम इसे कट कर लेंगे, वो भी बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बन के तैयार हुआ है। तो आप भी अपने फ्रेंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी इस तरह से आसान तरीके से बनाना आए और अपने बच्चे को इस तरह से खुश करे, अपने फैमिली को खुश करे इस तरह से खिला के, और पैसा के बजट करे, बाहर ना जाए ख़रीदने के लिए। बाहर का अच्छा नहीं होता है तो घर पे इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिए और लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरी और भी अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल पर जाइए। तो फिर आते हैं नए रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।